मुक्यमंती शिरासिंग छोहार ने मद्धप्रदेश की सिएम हैल प्लाइन में किसानों के लिए जोड़ी नई सुवीधा अब किसानों को होगा है यह बड़ा लाब दोस्त वाहत है आपका इंडिया विजन और में हूं आपका होश्च दोस्त कुल्दीप पांडीप दोर शो को आज कि इस वीडियो हूं बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश के मुक्यमांदी सिर्या सिंग चुहां द्वारा मध्यप्रदेश की स्रीम हल प्लाइन में मध्यप्रदेश से किसानों हिर्थे जोड़ी नई वेवस्था के विश्य में क्या है प्रिजानकारी जान निकले इस वीडियो को अंतर तक अब श्य देखें दोस्तों अब नहीं जाना पड़ेगा चाइस सेंटर से हमेरे प्लाइन में मिलेगी किसानों को नई विवस्ता दोस्तों मुक्हिमंदी शिरासिंग चुहान गंतांतर दिवस के पहले ही प्रदेश में नई योजनाओं की श चुहान ने इसका हल निकालते हैं कि अब किसानों को च्वाइस सेंटर जानी के जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि किसान अपना खसरा और खातों नहीं सीम हेल्पलाइन 181 के जरीए पासकेंगे इस सेवा कि शरुवाद गंतन दिवस के पहले ही सिम सिवरासिंग चुहान द खातोंनी के लिए आप केवल सीम हेल्पलाइन 181 पर कॉल करना होगा जिस पर मांगे गए दस्तावेच के बारे में बताने के बाद आप अपना खसरा और खातोंनी निर्धारिस शुल्क जमा कर ईमेल या वाटसप पर प्राप्त कर सकेंगे प्रदेश में नहीं गारेंटी कानून के तैयत अगर खसरा खातोंनी को नक्षा किसी कारण बस निर्धारिस समय सीमा पर नहीं मिलता है तो वह पोर्टल पर सोता ही अगले दिन मिल जाएगा प्रदेश में नागरिकों को सुविदा पहुचाने के लिए सरकार कहीं तरह की सुविदाएं स्थार करते हुए नई सुविदाओं की शिरुवात की जा रही है से प्राप्त होगा खसरा खतो हैं दोस्तों बता दें कि सब पहले भी मुक्यमंती सिर्वासिंग चोहान ने स्थानी निवासी और जाती प्रमान पत्र के लिए परेशान होते यूबाओं के ध्यान में रख से बताया जाएगा कि उन्हें भी खसरा खतों नी चाहिए वह अपने पहले स्यम हेल्प लाइन पर कॉल करें जिसके बाद उन्हें बड़ी ही आसानी से खत्रा और खासों नी मिल अपलब्द हो जाएगा शुल्क जमा करने के लिए भी दिये जाएगा ऑप्शन्स दूस्तो जाएगी जो एक ही दिन में मिलेगी स्यम कलेक्टर कमिशनरों से करेंगे चर्चा दोस्तों इसी नई सेवा के शुरूबात करने से पहले मुक्यमंति शिवासिंग चुहान प्रदेश के कलेक्टर और कमिशनरों से बातचीत करेंगे इसके लिए 25 जनवरी को बोपाल मिन्ट कानून के 10 साल पूरे हो जाएंगे इस दोना लोग सेवा एवां सुशासन के चेत्र में अच्छा कारी करने वाले अधिकारियों वा कर्मचारियों को सम्माने जाए